नमस्कार, आज हम बनाएँगे कच्चे आलू से बहुत ही करारा नाश्ता। वैसे तो आलू से बहुत सारे नाश्ते बनाए जाते हैं, लेकिन आज हम कच्चे आलू से एकदम नया नाश्ता बनाएँगे। ये बहुत ही आसान नाश्ता है। यह नाश्ता बहुत ही करारे स्वादिष्ट बनते हैं। तो चलिए हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने दो कच्चा आलू छिलका साफ करके लिया है। सबसे पहले हम आलू को कद्दूकस करेंगे। यहाँ पर हमने एक बर्तन में थोड़ा सा पानी लिया है। इसी में हम आलू को कद्दूकस करेंगे, जिससे आलू काले न हों। दोनों आलू को हम मोटा कद्दूकस कर रहे हैं। दोनों आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है। आलू को कद्दूकस करने के बाद इसे हम तीन चार पानी से अच्छे से धोएँगे, जिससे आलू जो स्टार्च है वो निकल जाए। तो इसे हम दो तीन बार पानी बदल कर साफ़ कर लेते हैं। आलू को हमने पानी से साफ़ करके प्लेट में निकाल लिया है। इसको हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब ये काले नहीं होंगे। चलते हैं गैस की तरफ। कढ़ाई में हम दो छोटी चम्मच तेल डालकर हल्का गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसे हम हल्का से भूनेंगे। जीरा भूनने के बाद अब इसमें हम एक चम्मच लहसुन अदरक डालकर भूनेंगे। लहसुन अदरक हमने कद्दूकस करके लिया है, इसे भी हम हल्का से भूनेंगे। अब इसमें हम आलू को डालेंगे। आलू को हम बराबर चलाते हुए हल्का नरम होने तक पकाएँगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे हम इसी तरह एक मिनट तक पका लेते हैं। गैस को हमने मीडियम में किया है। आलू पककर हल्के नरम हो चुके हैं। अब इसमें हम सवा कप पानी डालेंगे। इसके बाद डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया। सारे चीज़ों को हम पानी में अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम chawal ka aata डालेंगे। यहाँ पर हमने एक कप chawal ka aata लिया है। पहले इसमें हम आधा आटा डालकर मिला लेते हैं, जिससे इसमें आटे का लम्स न बने।
अब जो बचा हुआ आटा है उसे भी डालकर मिलाएंगे। एक कप पूरा आटा हमने डाल दिया है। अब आटे को हम सारे चीज़ों में मिलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक ये पककर डो न बन जाए। इसे हमें एकदम सूखा होने तक पकाना है, जिससे आटा पूरी तरह से पानी को सोख ले। गैस को हमने हल्का तेज कर दिया है। अब आटा पूरी तरह से पानी को सोख कर डो बन गया है। ये पककर तैयार हैं। अब गैस को हम बंद करेंगे और इसे हम प्लेट में जमा कर सेट करेंगे। पहले हम प्लेट में तेल लगाकर चिकना करेंगे। अब इसमें हम पूरे डो को डालकर सेट करेंगे। इसको हम चारों तरफ से फैलाकर एक लेवल में कर देते हैं, जिससे कहीं से मोटे पतले न रहें, एक साइज में रहें। डो को हमने एक बराबर इस तरह से सेट कर दिया है। अब इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए पंखे की हवा में रखेंगे, जिससे पूरी तरह से ठंडा होकर टाइट हो जाए। लगभग 15 मिनट के बाद ये टाइट हो गया है और ये ठंडा भी हो चुका है। अब इसे हम चाकू से छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। पहले इस तरह से सीधे लाइन में काट लेते हैं। इसके बाद अब इसे हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। नाश्ते को आप अपने हिसाब से छोटे पीस या फिर और बड़े पीस में काट सकते हैं। आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया जमकर सेट हुआ है। अब इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। यहाँ पर तेल हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक एक करके हम चार से पाँच नाश्ता तेल में डाल देते हैं। तेल में डालने के बाद पहले इसे हम एक तरफ से फ्राई होने देते हैं, जिससे एक तरफ से सुनहरे रंग में हो जाए। गैस को हमने तेज़ रखा है, इसे हम तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे। अब एक तरफ से ये फ्राई हो चुके हैं, तो अब इसे हम दूसरी तरफ पलटेंगे। इसे बार-बार पलटने की ज़रूरत नहीं है, बस एक तरफ से फ्राई हो जाए तो इसे दूसरी तरफ पलट दें। दोनों तरफ से अच्छे से सुनहरे रंग में फ्राई करें। अब ये सुनहरे रंग में फ्राई हो चुके हैं, तो इसे हम निकाल लेते हैं।
इसी तरह हम बचे हुए नाश्ते को फ्राई कर लेते हैं। उसी तरह हम इसको भी सुनहरे रंग में फ्राई करेंगे। इस नाश्ते को फ्राई करने में बहुत ही कम समय लगता है। ये चार से पाँच मिनट में फ्राई हो जाते हैं। बस ध्यान रहें, इसे फ्राई करने के लिए तेल को अच्छे से गर्म करें और फिर इसे तेल में डालकर तेज़ आंच पर सुनहरे रंग में होने तक फ्राई करें। अब ये नाश्ते भी फ्राई हो गए हैं, इसे भी हम निकाल लेते हैं। पूरे नाश्ते को हमने फ्राई कर लिया है। ये ऊपर से बहुत ही करारे बने हैं, क्योंकि इसमें chawal ka aata है और chawal ka aata जो है वो नाश्ते को बहुत ही करारे बनाते हैं। इसे हम चम्मच से खरोच कर दिखाते हैं। इसके आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि ऊपर से कितने करारे हैं। अब इसे हम तोड़कर दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा कच्चे आलू का नाश्ता बना है। तो आप भी इस तरह से घर पर कच्चे आलू का नाश्ता बनाकर हरी चटनी टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। इसको चाहे हरी चटनी के साथ खाएं या फिर टोमेटो केचप के साथ खाएं, दोनों चटनी के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें, यह नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा।